हलो दोस्तों नमस्कार तो दोस्तों हम फिर से लेकर हाजी रहें आपके लिए GS World की एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही जबर्जस्ट टेस्ट रीज आपके आने वाले एक्जाम UPPSC ROARO प्रिलिम्स 2024 के लिए साथियों आज की जो हमारी ये टेस्ट रीज है Economics और UP Special से संबन्दित आपको प्रश्ण मिलेंगे और इनी टापिक से संबन्दित जो Current से मुद्ध है वो भी आपको मिलेंगे और साथियों जो सबसे बड़ी खास बात है इसमें आपको जो दिया गया है आपके जो सवाल आएंगे वो बजट से संबन्दित सवाल है Economic Survey आर्थिक सर्वे से संबन्दित सवाल है सुचकांग के जो विभिन सुचकांग है उससे संबन्दित सवाल होगा जो भी सरकारी इसकी में सरकारी योजनाय है वो होंगे और Current Affairs जैसे ऐसे महत्पुल टॉपिक से जोड़कर पूरे इकोनामिक्स को इस तरीके से बैलेंस करके आपके लिए बनाया गया है कि आपके पूरे UPPCS और ROARO जो दोनों आपकी एक्जाम होने वाले इनके सेल्बस को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि कैसे पूरे सिल्बस को कवर करेगा और आप जैसे ही इस प्रशन को पूरा साल करेंगे साथ यो डेड़ सो प्रशनों की यह टेसरीज है डेड़ सो प्रशनों को साल करेंगे ता आपको इस बात का बहुत ही अच्छे से आइडिया लग जाएगा कि इन एकजाम में UP, RO, ARO में और UP, PCS में जो प्रशन पूछे जाते हैं इकोनामिक्स के वे कहां से पूछे जाते हैं कैसे पूछे जाते हैं किस लेबल के पूछे जाते हैं वो सारा आइडिया आपको लग जाएगा कि प्रशन कैसे पुछे आते हैं, किस लेबल पुछाते हैं, सारी चीजे आपको जानकारी हो जाएगे, तो साथियों तन मन से लग जाएगे, आपके लिए बहुत कम समय बचा है, क्योंकि साथियों समय ब्यक्ति और संबंध, ये तीनों जो होता है, हाथ से निकल जाने के बाद इनकी कीमत समझ में आती है, तो आप लोग साथियों लग जाएगे, आप लोग कितनी अच्छे से ये चीजे आपको जो है आईडिया लगेगा, तो चलें साथियों लोग पहला परशन देखते हैं, क्या करा है हमारा, आज कहिए हमारा पहला परशन, गजब का सवाल है, एक से बढ़कर एक साथियों सवाल है आपके लिए, तो देखें हम लोग जो पहला परशन इसमें उत्तर देना है, अब चलें हम लोग पहला वाला जब हम पढ़ते हैं, तो कह रहा है, बजट यानि उत्तर प्रदेश का बजट आठ लाख 36,000 करोड है, साथियों थोड़ी सी गड़बड कर दिया, इसलिए यह कथन गलत हो गया, उत्तर प्रदेश का जो बजट है, वो साथ दसमलो तीन छह लाख हजार करोड, यानि यहां जो साथ आठ दे दिया है, यहां साथ रहना चाहिए था, और यह 36,000 करोड जो दिया, यह सही है, इसका मतलब यह गलत हो गया यहां, तो यह गलत हो गया, और दूसरा वाला गर हम पढ़ें, तो बजट में 24,863.57 करोड तो यह जो है, दूसरी बात, दूसरी कथन आपकी सही है, तो यहां पर जो आपका उत्तर होना चाहिए साथियों केवल एक होगा, यानि मतलब आप्शन नंबर एक केवल दो, बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग देखते हैं, दूसरे वाले प्रशन में क्या कर रहे हैं, शुरू की गई हैं साथियों, यह तीन नई योजनाएं, इनमें से कौन सा सामिल नहीं है, तो साथियों अभी बजट में जो तीन नई क्रिसी योजनाओं की बात की गई थी, क्रिसी को बढ़ावा देने के लिए, तो राजी क्रिसी विकास योजना, उत्तर परदेश क्रिस को बढ़ावा देने के लिए इसका मतलब कौन सा नहीं है तो इन में से कोई भी नहीं है सभी है इसका मतलब भी हो जाएगा तीन के तीनों है कोई ऐसा नहीं है जो नहीं है तो दो का आपका डी हो जाएगा आगे हम लोग साथियों देखें यहां पर तीसरे में क्या बात कही जा रहे हैं देखो गजब का सवाल देखने में बड़ा है लेकिन बड़ा कोई नहीं है इसमें कोई दम नहीं है तो एक तरफ साथियों अभी उत्तर प्रदेश का जो बजट आया था उसमें कुछ बनाने के लिए तो उत्तर प्रदेश में प्रस्तावित संस्थान के नाम दिये गया है एक तरफ और दूसरी तरफ दिये गया है वो जिला या छेत्र यानि वो कहां प्रस्तावित कहां बनाने का उनका निड़े लिया गया है तो साथियों यह जो है पहला निसाद राज हुँ पी-आर-जी तो यह तींट को आज आएगा मैं इसको एरो लगा दे रहा हूँ तो इवाला जो है यह तीन पे आं जाएगा संगीत महा बिद्रों को यह आजम ओर में हैं तो यह आजम गड में यह लिखते रहा हूं यह I van तो यह आजमगड में है महर सिवाल में की यह सांस्कृतिक केंद्र तो यह साथियों यह चित्रकूट में है और यह तो आप लोग जानते हैं अंतर राष्टे रमार यह वैदिक सोन संस्थान आयोधिया में है तो यह आयोधिया में है इसका मतलब D4 पे होना चाहिए एवाला इसका मतलब C कथन है हमारा सही चौथे का जो तीसरे का हो जाएगा हमारा तीसरे का C हो जाएगा बिकल्प नमबर यह C आपका सेट बन रहा है आगे चले हम लोग अप गजब के सवाल है एक से बढ़कर एक सात्यों पूरा आप लोग जरूर इस वीडियो को देखेंगे बह उत्तर प्रदेश की योजनाओं में शामिल नहीं एड़ी तो ऐसा कौण सी एक बात अ है सात निश्य योजना साति हो यह बीहार की योजना है यह सात्य हुआ स्क्राइब नहीं है इंट इंट कंद नहीं है बिगल्प नंबर हो जाएगा तो यह नफ लोग स्क्राइब जो है यह जो है साथियों यह मतलब जो इस्टुडेंट होते हैं जो बेरोशगार होते हैं उनको अच्छा सा प्रसिच्छन दे दिया जाए जिससे वह कहीं नोकरी उनको मिल जाए इसलिए आई थी है मुख मंत्री युवा युद्धमी विकास अभियान यानि जो युवा है जो इसके अंदर कोई प्रतिभा है तो उनको जो है बिना ब्याज का लोन दे दिया जाए कम से कम पांच लाक रुपिया तो वो उसका कुछ उद्ध्यम करने इसके लिए आई थी अमुख मंत्री परेटन विकास अभागिता योजना यह तीनों उत्तर परदेश से हैं साथियों हम लोग देखते हैं question नंबर पांचवा में आपको बहुत ही गजब का सवाल दिया है यहां आप कई सारे फैक्ट सीखेंगे तो देखें आपको कर रहा है नमींतम आकडों के अनुसार उत्तर परदेश सरकार के स्वयम के कर राजस में यानि उत्तर परदेश का ज सबसे जादा साथियों नंबर एक पर जो है नंबर एक पर है जो उत्तर परदेश को सबसे जादा टेक्स करूप में revenue मिलती है वो SGST है SGST यानि राज का GST हो सबसे बड़ा हिस्सा है और दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा साथियों उत्तर परदेश का राज उत्पाद सुल्ख यह दूसरा सबसे बड़ा उत्तरपरदेश सरकार को revenue देता है और तीसरा सबसे बड़ा साथियों विक्री ब्यापार कर यह विक्री ब्यापार कर तीसरा सबसे बड़ा जो है टेक्स कुरूप में उत्तरपरदेश को revenue प्राप्त होती है और जो साथियों चौथा सबसे बड़ तो यहां पर एक जित याद रखिए सबसे पहला जीएश्टी होना ये तो है नहीं इसका मतलब दूसरा जो सबसे जादा है तो राज उत्पाद सुल्क विकल्प नंबर सी दूसरा पूछा है तो मतलब सरवाधिक है सरवाधिक में मिक्सा मतलब साथियों जैसे आप तीन उसी में से सबसे बड़े को बताओगे तो यहीं है जब SGST नहीं दिया है तो कि SGST ही सबसे जादा है SGST नहीं है तो दूसरे नंबर को पकड़ोगे आप यह वाला राज उत्पाद सुल्क को गउत अच्छा आगे देखें हम लोग छठवे में तो छठवे में सातियों आ और एक कारण दे दिया है इस दोनों को अच्छे से पढ़कर आप सही उतर दीजिए तो देखें पहला हम पढ़ेंगे जब इसको पढ़ेंगे इस कथन को तो ऐसा कहा जा रहा है कि पर्यावरण सम्रच्छण और जनसंख्छा नियंत्रण आवस्यक रोप से एक दूसरे से अच्छा से जो है उसका नियंत्रण हो पाएगा क्योंकि जनसंख्या पढ़ेगी तो पर्यावरण को लोग अपनी सुविधाओं के लिए पर्यावरण को नुकसान पहुशाएंगे तो ये बात सही है अब जब दूसरा आप पढ़ेंगे कारण तो बढ़ती जनसंख्या औ और मानुवी दखल वही बात मैंने बता है जनसंख्या बढ़ेगी तो मानुवी दखल बढ़ेगा तो पर्यावरण को नुकसान पहुशाएंगे तो दोनों बाते सही है और ये बात इसको एक्स्प्लेन भी कर रही है तो इसका मतलब आपका उत्तर जो होना चाहिए वो ए ह और दोनों सकते हैं आर एक ही सही प्याक्षा करता है बहुत अच्छा आगे हम लोग सातों में अगर देखें तो यहां पारंपरीक उर्जा से संबंदित सवाल देती है पारंपरीक उर्जा मतलब साती है जो हम लोग डेजल, पेट्रोल, लकडी, इस प्रकार को जो जला कर ह है और खास करके यह प्रदूसर्ण भी फैलाती है पारंपरीक उर्जा आप तो जो रेवेन्यूवल एनर्जी की बात की जाती है तो पारंपरी उर्जा स्रोत के संदर में आपको दो कथन दिये गए हैं इन दोनों कथनों को पढ़कर आप सही उत्तर देजिए तो पहला वा कोईला यह सब सीमी तो एक दिन खतम हो जाएंगे सीमी तो लवता है और अधिक उपयोग के कारण इनमें गुडातमक कमी देखी गई है सात्यों ज्यादा उपयोग करोगे तो पर्या और अड़ वगरे को नुफसानी पहुचाते हैं यह लोग तो यह बातें आपकी सही है जब दूसरा वाला यहां पर पढ़ोगे सात्यों तो कोईला गैस तेल पारंपरिक उर्जा के सुरोत माने जाते हैं मैंने पहले बताया यही सब हैं तो यह भी सही है तो इसका मतलब सात्वे का जो आपका एंसर होना चाहिए सात्यों वह सात्यों का उत्तर कौन होगा आप को पता चल गया होगा ए होगा विकल्प नंबर ए आपका सत्य है एक और दो दोनों आगे हम लोग बढ़ें नवे में देखते हैं आठवे में तो आठवे में आपसे क्या पूछ रहे हैं सात्यों राश्ट्री विकास परिसत के बारे में गजब का सवाल है सात्यों बहुत उत्तर को बताना है गलत उत्तर को इन दोनों कथनों को सई पढ़ना और आपको जो गलत लगे उसी को बताना है तो सात्यों नियोगी समीत के संतुस्ति पर यानि नियोगी समीत के सिपारिश पर इसका गठन 1905 में किया गया था तो सात्यों सच है ये बात नियोगी समीत के स लिए यह आपका अब गलत हो गया, दूसरा क्या कह रहा है, इसके कारियों में राष्टी निविजन में जंसहयोग प्राप्थ करना और प्रशासनिक गच्छता को सुधारना सामिल है, तो यह साथियों जो है ये दूसरी बात हमारी ये बात घरी आजई का जहरी दाइब देख़ा जहरी है है the general theory of employment interest and money ये पुष्टक का नाम है साथियों कभी आप पूछे ये पुष्टक का नाम है ये पुष्टक किसकी रचना है तो साथियों जो पुष्टक है वो जान मेनार्ड किन्स की रचना है विकल्प नंबर ये आपके भी हो जाएगा नौवा का भी जान मेनार्ड किन्स जो हो थी फेमस अर्थ साथियों अपने समय के और जो बहुत ही फेमस है साथियों ये जॉन मेनार्ड किन्स खास करके इनका नाम से जो है वो किन्स नाम से ही जाना जाता है पूरा नाम जॉन मेनार्ड इनका किन्स है तो यही वो पुष्टक को लिखे हैं आगे हम देखे सा तो ये कभ लिखे थे ये 1936 में आगे देखें हम लोग हम लोग दसवाँ वाला देखते हैं लिमने लिखी कथनों पर विचार कीजी नीचे दो कथन है इस पर विचार करना है विचार करके हमें सही उत्तर देना यहां जरूर मार्किंग करें सही उत्तर देना है तो जब आप पहला वाला जब पढ़ेंगे साथियों तो कह रहा है पहले वाले में गरीबी और अकाल पुष्टक के लेखक आमर्त सेन है यह साथियों गरीबी और अकाल नाम पी जो पुष्टक है वो आमर्त सेन ने लिखा है यह सही बात है साथियों आमर्त सेन जानते यह भ बड़े होंगे एक्वनाम में तरकसीर भारती यह जिसके इंगलेर में आर्णियमेंट्य। इसके लेखक रगुराम राजन आर्वियाई के गवर्नर रहे हैं और ये तरकसील भारती ये इसके लेखक नहीं है इसके लेखक यही है यही जो मतलब इनके बारे में जो कह रहा है लेखक आमर्द सेन है तो आमर्द सेन दोनों के ही लेखक हैं इसका मतलब ये दूसरा वाला गलत हो गया तो जो आपका दस्वे का उत्तर होगा तो यही ए हो जाएगा ए सही है क्योंकि यह रभूराजम नहीं है यही आमर्थ से नहीं इस फुस्तक के भी लेखक हैं तो साथियों चले हम लोग आगे देखते हैं अपना अगला question इगारा में तो देखें इगरावा में हम से क्या पूछा जा रहा है मानो विकास सूचकांग HDI से संबंधित सातियों Human Development Index से संबंधित आपको दो कथन दिये गए हैं इन दोनों कथनों को पढ़कर हमें जो है सही उत्तर देना यहां जरूर मार्किंग किया करें सही उत्तर तो आप जब ये वाला पहला पढ़ेंगे तो संयुक्त राष्ट विकास कारकरम UNDP द्वारा HDI सूचकांग तीन आयामों पर आधारी थे यह साथियों तीन ही आयामों पर आधारी थे वो है साथियों Health, Education और जीवन प्रत्यासा लाइफिस्टाइल जो है तो यही तीन आयाम पर आधारी थे हैं तो यह बात सच है साथियों यह बिल्कुल सथ है यह कथन मानों विकास रिपोर्ट 2023-2024 के अनुसार भारत वैश्विक मानों विकास सूचकांग में 124 में अस्थान पर है तो 134 में अस्थान पर जी तो यह हो गया हमारा अब 12 पे हम लोग चलते हैं देखते हैं 12 वाले में क्या पूछा जा रहा है तो देखें साथियों 12 में क्या पूछ रहा है हमसे तो 12 में साथियों से जो पूशा जा रहा है कि सारजनीक छेत्र के उद्यम साथियों बहुत ही अच्छा सवाल है देखें भाई भी इतने हो येगा साजनीक छेत्र के जो उद्यम है उनको जो महारतन का प्रमाण पत्र मिलता है साथियों तो वो किन मांदंडो को पूरा करने की आवस्षक्ता के नुसार मिलता है ये आपसे जानना चाह रहा है तो साथियों आप लोग जानते हैं उद्यम नियूंतम निर्धारित सारजनिक सेरधारिता के साथ भारती स्टाक एक्सजेंज में सूची बद होने चाहिए तो ये बात स साथियों सही है ये बात तो सही है हाँ भारती स्टाक एक्सजेंज में वो सूची बद यानि दर्ज होनी चाहिए पिछले तीन वर्सों के दवरान उनकी वार्सिक जो कारोबार होता है साथियों तर्णूवर होता है वो 25,000 क्रोन रुपए से अधिक होना चाहिए ये दूस जो है आउसत वार्सिक सुध लाब कर रहे हैं हजार करोण रुपए से अधिक हो तो साथियों ये बात यही पर ये गलती कर दिये हजार करोण नहीं साथियों 5000 क्रोन से अधिक लाब होना चाहिए तो ये 5000 क्रोन से अधिक लाब होना चाहिए तो इसका मतलब ये तीसरा गलत हो गया तो आपका जो उत्तर होगा वो केवल एक और दो कथन सही है यह हो जाएगा यही दो होता है तीनों कंडिशन फालो करने के लिए तो तीसरा गलत दिया और मैंने बता दिया इसलिए गलत था आगे देखें हम लोग तेरह में तेरह में साथ ही हमसे क्या पूछा जा रहा है आर्थिक विकास और आय असमानता के मद्ध का वर्ड़न करने के लिमलिखित में से किस वक्र का परियोग किया जाता है तो शाथियों आर्थिक विकास हो और income में जो असमानता के मद्ध जो एक graph खिशा जाता है वो कौन सा है तो साथियों कुछ Net की नेट सोबक्र विकल्प नंबर डी हो जाएगा कुछ Net सोबक्स इसका प्रयोग जो होता है आर्थिक विकास और आयक की समानता के मत वरक्स करने के लिए किया जाता है साथियों तो यह हो गया यानि income जादा मिलेगा अगर उससे कम जादा करेगी तो उसका revenue जह है income कम हो जाएगा तो यही कहती है तो यह वाला तो लाफर वक्त हो गया और बेकर वक्त हो आपको लोग जानते हैं यह प्रजनन और आर्थी विकास के मद्द संबंध बताता है कहता है कि आर्थी विकास बढ़ेगा तो प्रजनन का आकार घड़ जाता है यानि उल्टा यू आकार का वक्रेश में बनता है तो यह सब बाते मैंने आपको थोड़ा एक्ष्टा बता दिया फिलहाल आपकी प्रश्ण का उत्तर डी है आगे देखें हम लोग चवदय में चवदय में साथियों आपसे क्या पूछा जा रहा है साथियों अगर वीडियो आपको जरह साभी हमारा अच्छा लगा हो हमारी मेहनत का अगर आपको अंदाज थोड़ा सा लगे का हमारे लिए कुछ अच्छा हो रहा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल क सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चले हम लोग देखते हैं चौथे वाले में चौदावा में वायधानिक तरलता अनुपात जिसे हम लोग SLR कहते हैं SLR तो वायधानिक तरलता अनुपात के संदर में आपको दो कतन दिये गए हैं दोनों कतनों पढ़कर आपको सही उत्तर देना है तो साथियों जानते है SLR क्या होता है एक जो बैंकों के पास जमा पैसा होता है उसका निश्चित अनुपात एक निश्चित भाग अपने ही पास रखना पड़ता है तो यही पहली बात करा है वाड़ेचिक बैंकों द्वारा नगद कैश में हो या सोना हो या सरका अपने पास रखते हैं, यही गलती कर दियत, इसका मतलब यह गलत हो जाएगा, यह सारी बात है सही है, सिर्प्यार रिजर बैंक के जगर अपने पास लिखना चाहिए था, तो इसकी अधिक्तम सीमा 40 परशन नहीं जाई थे, ज्यादा 40 हो उससे ज्यादा नहीं रख सकता, और और जो है उससे कम हो सकता है, तो यह दूसरी बात सही है, SLR के समन्ने, तो इसका मतलब आपका जो उत्तर होगा सही पूछा है, कौन सा सही है, तो सही केवल B है, यानि तो है, तो चवद्या का आपका जो उत्तर होगा, वो B हो जाएगा, तो साथियों मैंने बता दिया एक निश्चित अनुपात का अपना पैसा, वो CRR जो है, वो RBI के पास रखा जाता है, तो और जो ऐसा ला रहा होता है, बैंक अपने पास ही रखते हैं, आगे हम लोग देखे हैं, पंदरह में, पंदरह में साथियों आपसे जो सवाल पूछा जा रहा है, कौन सी रिपोर् बिश्च आर्थिक मंच के द्वारा जारी नहीं की जाती है, तो साथियों इस चार दिये हुए आपसन में, तीन जो है बिश्च आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाते हैं, एक ऐसा है जो बिश्च आर्थिक मंच के द्वारा जारी नहीं किया जा सकता, तो वर्ल्ड लेंगिक अंतराल रिपोर्ट ये भी जो है विश्व आर्थिक मंज के द्वारा जारी किया आता है और ये वैश्विक यात्रा और परियाटन रिपोर्ट ये भी जो है जारी किया आता है विश्व आर्थिक मंज के द्वारा तो यहाँ पर जो सी है सातियों आपका तो जो ये सी वाला है यही आपके जो है यह विस्व आर्थिक मंज के द्वारा जारी नहीं किया आता है विस्व आर्थिक संभावना रिपोर्ट सात्यों यह वर्ल्ड बैंग के द्वारा जारी किया जाता है इसे ध्यान रखे यह सात्यों बहुत ही अच्छा आगे चले हम लोग देखत हमें मिलाना है कौन सा सही सुमेलिख है, यानि गलत को नहीं, जो तीन गलत हैं, एक सही है, तो उसी सही वाले को पकड़ना है, जब आप से गलत पूछेगा, या कहेगा कौन सा सही नहीं है, इसका मतलब एक उसमें सही नहीं है, तीन सही है, तो यहाँ पर एक सही है, तीन गलत उसी सही वाले को पकड़ना है। एक तरफ आपको बेरोजगारी दिया है। दूसी तरफ उस ब्रेजगारी संबन्र मुक्तर कारण दिया है। वहीं सांधीयोचाइws मतलब क्या होता है। बेरोजगारी होती है वह आर्थिक उतार चड़ा होता है कभी नकी आर्थिकностितिफ ठीक हो जाती है कभी ड l Union हो जाती है इसका मतलब यह वाला इस पर रहना चाहिए था तो यह दे दिया और घर्णी मतलब करना रहता यह रहता तो यह इस पर रहना चाहिए था यह वाला इसका मतलब इस पर आर्थिक उतार चड़ाओ देदियत यह भी गलत हो गया संरचनात्मक विरुजगारी क्या होती है सातियों संरचनात्मक विरुजगारी आप लोग जानते हैं यही सही है विकल्प नंबर से आपका उत्तर होगा यह काउशल असमानता यह संरचनात्मक विरुजगारी भारत में बहुत है इसका मतलब क्या होता है कि जैसे आप कही काम कर रहे हैं वहां कागज कलम से लिखा पढ़योली काम है वहां कंप्यूटर आ गया अब सारा काम कंप्यूटर से होगा तो आप कंप्यूटर चलाने न हान होता है यह यहाँ पर रहना शाइक तो आगे चले हम लोग हमारा सब देख लिए हमडोग बड़े अच्छे से आपका उत्तर जो है यह सी हो जाएगा यही सी आपका उत्तर होगा आगे हम लोग अगर चले देखते हैं साथियों आगे हमारा 17 वाले में क्या है सास्थी रोजगारिक मतलब यहां साथियों यह होता है कि जैसे बाजार में उपलब रोजगार और सरमिकों की काउसल याली सरमिक बाजार में बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो वह कंपणी वाला जादा हो हमेंसा ठीक से उनको पेमेंट नहीं देगा, उनको वेतन ठीक से नहीं देगा, यह है उसका मतलब. आगे देखें हम लोग 17 में, 17 में किया आपसे पूछा जारा है? नीती आयोक त्वारा निमलिखित में से कौन सां रिकोर्ट जारी करती है, इसके बारे में आपको बताना है. तो साथियों नीती आयोग समक रजल प्रबंधन सुचकांग रिपोर्ट जारी करती है निर्यात तैयारी सुचकांग जारी करती है कि कहां से क्या निरवात कितना हो रहा है भारत नवाचार इंडियन इनुवेशन इंडेक्स जारी करती है नवाचार यानि कौन सा राज नवाचार इनोवेशन मतलब नए चीज़ों पढ़ावा देने के लिए कौन सा राज कितना है ये सब जो तीनो रिकोर्ट्स हैं ये नीती आयोग जारी करता है विकल्प नंबर बी तो आप लोग जानते हैं नीती आयोग बारे में ये योजना आयोग के अस्थान पर बनाया गया था मोदी जी की सरकार में तो आएए आपका उत्तर सी हो जाएगा आगे देखें हम लोग अठारा में अठारा में आपसे क्या पूछ रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट ऐसी कौन सी रिपोर्ट है जो बिश्व बैंग के द यही व्ल्ड बैंग के द्वारा जारी जाता है यही आपका उत्तर हो जाएंगा बिश्व आर्थिक आउट-लूक रिपोर्ट शातियों आईएमयाफ के द्वारा जारी किया जाता है आईएमयाफ जो है इसके द्वारे जारी किया आता है विस्तो जनसंख्सा इसथितई रिपोर्ट जो होती है साथियों यह जो जारी किया आता है संयुक्त राष्ट के द्वारे योइन के द्वारा और 200 सहरों के जो रिपोर्ट है साथियों वो यूएन हैविटेट के द्वारा यूएन हैविटेट तो समझ जाईएगा आप लो तो सब मैं बता दिया फिलाल उत्तर आपका ए होगा आगे देखें हम लोग 19 का 19 में आपसे पूछ रहे हैं भारत सरकार ने नवेंतम जनसंच्छा नीती कब जारी की थी तो साथियों भारत सरकार सन 2000 में अपनी नई जनसंच्छा नीती लागू की थी तो बिकल्प नंबर आपका दो हो जाएगा इस नई जनसंच्छा नीती में भारत ने कहा था साथियों की हम 2045 तक अपनी जनसंच्छा को इस्थिर कर लेंगे रोक लेंगे बढ़ने से बढ़ने नहीं देंगे लेकिन सरकार ने साथियों 2010 तक आते 2010 तक आते सरकार की हालत खराब हो गए उसके लग गया कि जनसंच्छा इतने आसानी से कंट्रोल नहीं होगा तो सरकार ने लच रखा कि अब हम 2070 तक जनसंच्छा को कंट्रोल कर लेंगे तो अभी नई जनसंच्छा नहीं थी 2000 जो है भारसरकार की उसके अनुसाद जनसंच्छा के इस्थिर करने की बात की गई है 2070 तक तो आगे चले हम लोग अब देखते है हमारा सवाल नंबर 20 में तो साथियों कौन सा सही सुमेलित है उसी को हमें पकड़ना है साथियों बहुत ही गजब का बहुत ही अच्छा सवाल है तो तीन गलत है एक सही है उसी सही को पकड़िये तो साथियों यहां देख रहे हैं हम लोग यहां कह रहा है कि आप लोग जानते हों तो राश्ट्री आय का पहला अनुमान किशने किया था तो साथियों आप लोग जानते हैं जो जो है राश्ट्र का आय यानि राश्ट्री आय का जो पहला अनुमान निकाला था वो दादा भाई नवरोजी ने किया था आप लोग हिस्ट्री में खुब पढ़े होंगे तो ये वाला चला आएगा या ये दादा भाई नवरोजी रहना चाहिए था लेकिन ये यहां आपको विखे आर राव दे दिया तो इसका मतलब ये वाला कथन गलत कर दिया इसके सामने दादा भ लिए ये वाला इनके पास आगया तो डी वाला भी गलत हो गया जो इसका मतलब ये तोनों सातियों गलत हो गये तो यहां जो सही उत्तर है राष्टी आय समीथी यह किस से समन्नित है PC महल नोबिसे विकल्प नंबर बी ही आपका उतर होगा और सरपर्थम पैज्यानिक आयक तो जो सही है, मैंने तीर के माध्यम से मिला दिया, फिलाल आपके प्रशन का सही सुमेलित पूछा है, तो सही अभी B है, और वाकी सब गड़बड थे, तो जो गड़बड था, उसको मैं आपको मिला कर बता दिया हूँ, यहां क्या रहना चाहिए था, आगे देखें हम लोग 20 हो गया हमारा 21 देख ले हम लोग क्या है, 21 में सातियों हमसे जो पूछी जा रही है बात, तो थोड़ा सम लोग छोटा करते हैं, 21 में जो हमसे बात पूछी जा रही है, क्या कौन सी योजना वर्स सही सुमेलित नहीं है, एक तरफ हमें यहां पर सातियों योजना दिया है, और दोसी तरफ उसका वर्स दिया है और जो कौन सा मिस मैच है सही सुमेलित नहीं है उसको मिलाना है उसको पकड़ना है तो साथियों यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो प्रदान मंतरी फसल बीमा योजना एक चीज यह बहुत ही फेमस है क्योंकि ऐसे जो सवाल होते हैं कौन सान नहीं है सुमेलित नहीं है तो आप मतलब चार कथन में से सबको पढ़िएगा आपको वहीं गड़वड़ी मिलेगी जो आप जानते रहेंगे जो पॉपुलर चीजे होती है तो साथियों यह जो प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना है मोदी जी की सरकार में साथियों यह आया था तो मोदी जी सरकार में कब आया था साथियों 2016 में 2018 में नहीं यह 2016 में आया था इसका मतलब यही सही नहीं है जो हमें पता पता लग गया कि यही गड़बड है तो इसका मतलब यह तीनों के तीनों सही हैं अपनी जगह पर यानि बागवानी के एकी करित विकास के लिए जो योजना आई थी चौद्य पंद्र में रूरर हाॉसिंग इंट्रेस्ट सबसिडी सत्तर में जो इनाम यानि राश्टी किसी बाजार योजना सोल में तो सब बातें अपनी जगह पर सही है खिलाहल प्रश्ण का उत्तर डी होगा क्योंकि नहीं कौन सा नहीं है तो प्रधार मंती फसल भीमा योजना आठारा की जगह आठारा दे दिया था इसलिए गलत है इस पर जो है जिन्वों विना खेमिकल कि खेती पेंदा किया जाए पर्यावरन के अन्पूल किया जाता है तो बीना उस पर जो है कि नासक दवाओं के सब प्रयोक से तो जो खेती किया जाता है और गैनिक कृसी वह हैं तो जैवीक ख nessa पर राश्टी परयोजना किस कि यहां जैविक खेती उसके प्रस्ट के एक टर्म को पहले समझा करिए तो जैविक खेती पर राश्टी पर योजना 35 वर्सी वर्जना सरो की गई तो दस्वी पंच वर्सी योजना साथ्यों जो आई थी वो कब आई थी तो आप लोग जानते हैं 2002 से 2007 तक यह थी, 2002 से लेकर 2007 तक तो यह थी जो है, दसवी पंचवर्शी योजना, तो आगे चले हम लोग 23 में देखते हैं, 23 में क्या है, तो देखने में जो बड़े होते हैं, उनमें कोई दम नहीं होता है साथियों, नाम बड़े और दर्सन थोड़े वही बाला हाल है इनका तो कोई दम नहीं है देखें, कथन दे दिया है यहां, और यहां एक कारण दे दिया है, कराय इसको पढ़कर अच्छे से सही उत्तर दे दो, तो आप जब पहला यह वाला पढ़ोगे, सतत दिकास एक संगठिस सिर्दांत है, तो यह साथियों सतत दिकास यानि सस्टेनिबल देवलपमेंट एक संगठिस सिर्दांत है, जिसका उद्देश प्राक्रितिक प्रडालियों को मनुस्त को आवस्यक प्राक्रितिक संसादनों और पासितिक कंत्र सेवाय प्रदान करने में सच्छम बनाता है, तो सतत दिकास आप लोग जानते हैं साथियों, यह आने आले पीडियों के लिए उनके लिए उर्जय यानि संसादन बचा कर रखेगी, उनके भी आवस्यक्ता को ध्यान में रखेगी, यही होती है सतत दिकास, तो यह बाते बिल्कुल सही हैं, और यहां पर साथियों यह बाते आपके गलत हो जाते, यह सही है कि हाँ 1987 में ब् सत्र सतत बिकास लच्छ घोसित किया और कहा कि इसे 2030 तक प्राप्त करना है, तो यही बात इसमें कहा गया, तो यह गलत हो गया, यह 1987 के मतलब नहीं अपनाया गया था, तो यह बात गलत हो गई, इसका मतलब एस सत्य है, आर गलत है, तो तेश में आपका डी हो जाएगा, डी तो एक मिनट, पीडियक में, तो अब सही है, तो सात्यों यहां जो है, आपका जो उत्तर होगा होना चाहिए, वो टी होना चाहिए, एस सत्य है और गलत है, आगे हम लोग देखें, चौबिस में, तो चौबिस में आपसे क्या पूछा जा रहा है, एकदम अच्छा सवाल है देखें, जरा सभी इसमें गलबडी Kुछ नहीं करिएगा, ध्यान समझेगा, किसान क्रेडिट काड के के सी योजना के बारे में, यह आपसे पूछ रहा है, तो किसान क्रेडिट कार्ड साती हो जो के के सी योजना है, हम लोग गाओ के होंगे, तो समझते होंगे इसको, कि 1999 में ये आई थी, तो इसमें कराय किया जोजना 1995 में बैंकों के द्वारा समान लोप से अपनाने के लिए किसानों को उनकी जोद के अधार पर किसान क्रेजिट कार्ड जारी करने के लिए सुरू की गई थी, तो सब बातें ये सही कहा जितना इन्होंने पकवास किया, इसकी और दूसरा में कह रहा है कि किरिसी परिसंपतियों और किरिसी से सम्मंदित गतविदियों के रख रखाओ के लिए कारशील पूझी प्रदान करता है, ये दूसरी बात तो सही कह रहा है किसान के रिडिट योजना के बारे में, लेकिन अब हम से गलत पूछा, तो 24 में गलत केवल 1 है, तो आपका उत्तर D हो जाएगा, ये D वाला केवल 1, तो आईए हो यही है, केवल 1 हो जाएगा, ये वाला, आगे चले हम लोग, पचीश को देख लेते हैं, पचीश में क्या कहा जा रहा है, आपको सुन्न बजट से सम्मंदित करा किया गजब का सवाल है, सुन्न मतलब यह मतलब एक स्थीं सब्सक्राइ। जो सुन बजट क्रिसी में तो पहली बात क्या कर रहा है सुन बजट क्रिसी प्राक्तिक इन्पूट आगत मतलब इन्पूट द्वारक हेती पर बल दिया जाता है ताकि खर्च सुन ने हो जाए यस यही मैंने बात अभी आपको बताया खर्च सुन कहिया जाता है और जो है दे तो आपका उत्तर ए हो जाएगा एक और दो दोनों सही है बहुत अच्छा 16 हम लोग देखते हैं 26 को 26 में आप से क्या कर रहा है साथ में एक बहुत ही popular सवाल आपके सामने आया है हिंदू बृध्धी दर सब्द सही तरीके से किसको परिभासित करता है तो नाम है साथी में ऐस जो 1950 से लेकर 1980 तक भिकास दर भारत की बहुत धीमी थे उस धीमी विकास को यह जो तीस सालों के बिकास था बहुत ही धीमा था क्योंकि आज नय नया भारत आजाद हुआ था सारी चीज़ें मैंने अपनी तो इसको जो है उन्नोंने ये धीमी विकास को जो है हिंदू बृध विकल्प नंबर B आपका यही उत्तर हो जाएगा आगे देखें हम लोग 27 में तो 27 में आपसे क्या पूछ रहे हैं एक से पढ़कर एक प्रशन है थोड़ा सा अगर आप हमें समय देंगे चीजों को समझेंगे तो आपको इस से बेहतर चीजे कहीं नहीं मिलेंगी आगे देख पहला आप जब पढ़ेंगे तो चीन की तुल्ना में भारत में सिंची छेत्र का अनुपात अधिक है तो साथियों यस ये बात बिल्कुल सही है चीन में सिंची छेत्र का मतलब है हम लोग जितनी भूमी पर खेती करने के लिए भूमी को सिचाई करते हैं तो जैसे ये भू चाईना से जादा है लेकिन साथियों प्रती हेक्टेर के उत्पादक्ता चाईना से कम है तो ये बात हमारी पहली तो सही है हां भारत में सिंची छेत्र जादा है लेकिन साथियों चीन की तुल्ना में भारत की क्रिसी में प्रती हेक्टेर आउसत उत्पादक्ता अधिक है साहः तो नहीं साहँ है चींद की अधीक है तो हमारा यह जो हो जाएगा यह दूसरा वालग गलक हो गया क्यों की साहँ हमारा जो भारत की जो हagn Check छेत्र है बाहरत की जितनी भू भाग जो चैनेी ने उसका बेड़ दो एकड में करेंगे यही बात यह दूसरी गलत हो गई पहली सही हो गई तो इसका मतलब हमारा उत्तर जो होना चाहिए वो सी होना चाहिए केवल एक सही है आगे चले हम लोग देखें 28 हो गया 28 में देखते हैं यह सही है सातियों 15 बित्ठ आयोग से समद्धी सवाल है 15 बित्ठ आयोग से समय्झित आपको सवाल भी पुछ लेगा किसके अध्याश कौन हैं तो 15 बित आयोग के अध्यर्च एनके सिंग है यह भी आपसे कोई छोटा मोटा एक्जाम में पूछ लिया जाएगा तो उसे संबंदित 15 बित आयोग ने 15 बित आयोग ने मांदंड के रूप में किसका उपियोग नहीं किया है इसका उपियोग नहीं किया है साथियों जनसंच्छा का तो किया है 15 का भी किया है कर एवम राजबोसी परियाज भी किया है सासन सुधार संबंदित यहां पर कोई बात ही नहीं होनी चाहिए यही आपका उत्तर होगा डी आगे देखें हम लोग 29 में क्या है तो 29 में जो दिया गया है साथियों क्या है 29 वाला सवाल हमारा बहुत ही बढ़िया सवाल देखें साथियों अच्छा सवाल है यह कितना आपको कई सारा इंफॉर्मेशन परदान करेगा यह 29 में जननी सुरच्छा योजना नाम ही है साथियों जननी मतलब माता होता है यानि जच्चा बच्चा दोनों था तो जो महिलाएं बच्चे को जन्म देती हैं उनको अच्छी सुविधा मिल सकें तो घर परी रहती है ती इसके कारण उनको बहुत सारी बिमारियां हो जाती थी जच्चा बच्चा को खत्रा रहता था तो इस समस्याओं को देखते हुए और जो सरकार जो थी दो हजार पांश में जो है एक योजना सुरूखी जननी सुरच्चा योजना किसे समझने थे जच्चा और बच्चा को पशाने के लिए तो इसका उद्देश गरभोती महिलाओं में मात्री और नवजास सिसु मिलत्युदर में कमी लाना है यस वही बात मैंने रही बताना चाह रहा था को यही सही है पहला इसका लच्च गरीब गरवती महिलाओं के लिए स्वास्त केंद्रों में प्रसव को बढ़ावा देना है यस का खास करके गरीब महिलाओं जाती कि पैसे की डर से पैसा नहीं है घर पे उनको खत्रा हो जाता था और जो महिलाओं चली गई तो प्राइवेट हास्पीटल वाले ऐसा लोगते थे कि उनका गहना गुरिया खेत क्यारी सब पिक जाता था तो इन समस्यां उसने पटने के लिए लाया गया था दो हजार पांच में और यह पूर रोप से केंदर सरकार की योजनाती सातियों इसमें पूर रोप से ये केंदर सरकार का पैसे खर्च होता था केंदर सरकार तो यहां पर हमारा जो दोनों बाते सही है तो ए हो जाएगा 29 का हमारा उत्तर जो होना चाहिए वो ए हो जाएगा 29 का ए तो चले हम आगे देखते हैं, हमारा रश्न जो है 30, 30 में क्या है? भारती प्रतिस पर्धा आयोग, इसका कामन नाम से ही प्रतिस पर्धा यानि कॉम्प्टेटिव, कॉम्प्टेटिव निस, तो कॉम्प्टेटिव निस को बढ़ा हुआ देनी के लिए मार्केट में प्रतिस पर्धा तो बहुत ज्यादा competition रहेगा दुपानों में सब सोचेंगे हम अच्छा समान बेचे और सस्ता समान बेचे यह कही अगर रहेगा तो भाव खाएगा अच्छा भी नहीं देगा मांगा भी देगा तो इसी से कुछ इसका बात संबंध है तो भाती प्रतिसपर्धा आयों के और अब अब प्रवर्तन के लिए की गई थी तो यस यह बाते सही हैं यह आपका सही कह रहा है और इसका उदेश बाजारों में प्रतिसपर्धा का सम्मर्धन करना यही बात मैं आपको यहां सम्झाना चाह रहा था बाजारों में प्रतिसपर्धा को पढ़ाना क्योंकि बा यह क्या है इसके बिष्य हमें कौन सा कफन तो सही उत्तर देना है हमें तो सही उत्तर कैसे देंगे पीजे नायक समीती की सिपारिस पर साथ्यों Benk Board Bureau जो है ओ पीजे नायक समीती की सिपारिस पर किया गया था और साथ्यों 28 जनवरी 2015 लिख दिया है फेबुरी 2016 को किया गया था यहां ये डेट होने चाहिए थी इसलिए ये जो है आपका पहला गलत हो गया पहला गलत लिख दिया तो गलत क्यों किया मैंने बता दिया ये होना चाहिए था बित्र मंताले का सच्यू इसका पदेन अध्यच होता है तो साथियों नहीं ये भी बा कोई भी साही नहीं है, न तो एक नहीं तो, आगे देखें हम लोग 32 में 32 साथियों क्या गजब का सवाल आ गया फिर, भिलाई इस्पात सायंतर के संदर में हमारा जो है सवाल दे दिया है, तो उसमें कौन सा सही है, यह बताना है, तो साथियों मतलब कौन सा सही है, और उसके पढ़कर हमें सही उत्ष देना है तो आप लोग जानते है सात्यों यह जो भिलाई इसपास सहींत रहे यह इस टील बनाने वाले एक ऐसी कम्पनी है इस इस टील का जो परियोग जो होता है रेलोवे में होता है यही भिलाई यह वाला है यह तो दूसरे पंचवर्सी योजना में ये शुरू हुई थी, ये तो यहां जो बात लिखा है दूसरी पंचवर्सी योजना में जर्मनी की सहायता से कर रहा है, साथियों गलत, ये रूस की सहायता से सुरू हुआ था, तो सोभिय संग उसका नाम था, तो रूस समझ लिए, तो रेल में बहुत जादा होता है, इसके इस्टील, इसके द्वारा उत्पाजिन की गई इस्टील का, तो यहाँ पर साथियों जो 32 का हमारा है, उत्तर आपका D होगा, क्येवल जो है, दो हमारा सही है साथियों, तो साथियों ये भिलाई का नाम क्यों पड़ा क्योंकि साथियों आप लोग जानते हैं ये छतिस गड़ का जो जिला है छतिस गड़ में एक जिला है दुर्ग तो उसी भिलाई नाम का अस्थान पर ये जो है इस पास सयंत्र लगाया गया है इसलिए इसका नाम भिलाई इस पास सयंत्र रग दिया गया है तो आगे चले हम लोग देखें तैंटीस में राश्ट्री निवेस और सन्रचना कोश के संदर में दो बातें लिखी गई हैं दोनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है तो कैसे देंगे सही चलिए जो है देखें दिखा जाए दोनों बातों को पढ़िए इसमें आंसिक बित्र कोशन नेजी निवेश को द्वारा किया जाता है यस यह बात सही है और मतलब आंसिक और यह देश में और सन्रचना छेत्र में बित्ती समस्याओं के समाधान के प्रजन नस्तर दो दस्मलों एक तक लाने का लच रखा गया है है तो यह 2.1 तक प्रजनन रेट जो है यह जो प्रजनन रेट जो है 2.1 तक लाने का लच की सोवर्स तक रखा गया है यह आपसे जानना चाह रहे हैं तो साथियों यह 216 तक रखा गया है तो यह प्रजनान प्रेट किया है, साथियों यह कि ऩइक मतलब एक औसतff की बात किया गया है, आऊसत्में एक महिल्या जो है, दो दस्मनलो एक बच्च्छा पैधा करेगी, तो इसका मतलब आपको दिमाग में आ रहा हूं कि यह पॉझांट में कैसे आ गया, तो साथियों यह आउसत की बात कर रहा है और 2030 तक साथियों 2030 तक इसे जो है और कम करना है 2030 तक इसे 1.9 तक लाना है प्रजिनन रेट जो है 1.9 तक लाना है तो यह बात याद रखिएगा फिलाहाल उत्तर आपका भी होगा तो यहां अपनों सोचेंगे यह बच्चा तो आधा कैसी होगा तो कोनों का आउसत लेंगे इसका मतलब साथियों यह जो है यह माल लिजिए एक महिला तीन बच्चों जन्दी एक दो को तो पांच बच्चे हो गए इसका आउसत लेंगे तो धाई हो गया त्यानि अब इसका आप कहा सकते हैं एक महिला के धाई बच्चे है इस तरह से आपको समझ लीजिए फिरहाल आपके 34 का प्रश्न B हो गया आगे देखें 35 का पूंजी उत्पाद अनुपाद में बृध्धी निमलिकित में से क्या प्रदर्शित नहीं करता है तो पूंजी उत्पाद अनुपाद में बृध्धी अगर होती है निमलिकित में से क्या प्रदर्शित नहीं करता है ये आपसे जानना चाह रहे हैं तो पूजी की प्रती इकाई पर कम उत्पादन प्राप तो ये कम उत्पादन प्राप तो होगा साथ ये तो होता है तो पूंजी की प्रतीकाई पर अधिक उत्पादन प्राप्त होना तो ये गलत है साथियों तो ये नहीं होता है विकल्ब नंबर बी आपका ये ही गलत है और बाकी इसका मतलब सब सही होंगे आगे देखें हम लोग 36 तो 36 में क्या पुछ रहे हैं तो यहां पर कह रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है यहां पर कुछ नियम है कुछ संस्थाएं है सारी संस्थाएं है और यहां पर उसका वर्स है तो कौन सा मिस मैच है उसी को में बताना है तो फेमा अधनियम जो लागू हुआ था सर, जो फेमा अधनियम, तो वो जो है, वो इसमें लिख दिया है कि दो हजार में साथियों, तो फेमा जो लागू हुआ था साथियों, दो हजार में लागू हुआ था, ये बात तो सही है, लेकिन हमसे गलत पूछा है, ये सही है अप अग्रहड़ी बैंग योजना के साथियों एधीम में हुआ था। तो यही आपका उत्तर है क्योंकि यह गलत है विदेशी अंसदान विनमय अधिनियम यह छी अत्तर में सही है आगे चले हम लोग देखें तो 37 में क्या है तो 37 में आप सो जो पूछा जा रहा है वो किस बात के लिए प्रश्ण है कि विदेशी निवेश समर्धन बोर्ड कि संदर्व में तो यह वाली बात तो यहां पर आर्थिक मामलों के विभाग में इस्थिज एक अंतर सरकारी पैनल है तो साथियों यह जो है गलत है क्योंकि साथियों अंतर्म यह जो है यहां पर दिया है विक्त मंत्राले से संबंदित आर्थिक मामलों के विभाग में बिदेशी निवे समर्धन बोर्ड के बारे में ये सातियों इसकी जो है एक अंतर सरकारी ये मंत्राले तो इसमें सही उत्तर बताना है कुछ इसमें कुछ कुछ कंफ्यूजन सर लग रहा है तो यहां पर सातियों जो होना चाहिए हमारा तो कुछ तो गड़ गड़ लग रहा है इसमें आर्थिक मामलों के विभाग में इस्थित या एक अंतर सरकारी मंत्राले निकाय है तो यह बात तो सही है सातियों सही उत्तर पूछा है न हाँ यह वाला सही है तिल्कुल सही है इसलिए हम कंफ्यूज हो रहे हैं सही है यह और दूसरा कह रहा है केंद्री बज़ट दोहजर चौविस पचीस में एफ आई बीपी को समाप्त करने की घोषड़ा की गई है तो सातियों इसमें समाप्त करने की घोषड़ा जो है इसमें नहीं कहीं गई कहीं दोहजार सत्रह अठारा धार यह बहुत अच्छा आगे चले हम लोग देखते हैं हमारा 32 में कि आग एक तो 38 में क्या है कौência हुए कौण सा गलत विए उत्र परतेश प्रमले तो आपको कौण सा गलत तो वाणसी में साथ यह में लेतिया है आप समझे जो श्रॉन डेस्टिक उन प्रॉड़क्र वाला तो 2018 में साथ यह इतिक हो उत्र परतेश को सरकान ने किया था तो यानि हर एक जिला को हर एक प्रॉडक्ट में जो है अच्परतिस पर्धी बनाने के लिए तो वारानसी में लकड़ी के खिलोने के लिए सातियों है ये बात तो सही है मुरादाबाद में पीतल के बरतन ये भी सही है लेकिन हमें गलत पूछा है तो गलत सातियो जो क्या होना चाहिए यहाँ पर लखेंपूर खीरी तो यह साथियों यह वाला हमारा गड़बड है लखेंपूर खीरी में नकासीदार काश्ट सिल्फ जो है यह मैन पूरी और सहारन पूर गएरे में यह है तो यह गलत हो गया आपका यही आपका उत्तर होगा और होता है सात्यों की मुद्रा का मुल्व गिर जाना जैसे अभी डालर पर यहां पर आपको समान ज्यादा बैचना होता है। मुल्यन कर देते हैं और मंगाना का जो आयात होता है वो कम हो जाता है तो 39 का जो उत्तर होगा हमारा यही भी होगा अन देशों की मुद्राओं के संदर में मुद्रा का मुल में कमी हो जाना यही भी आपका उत्तर होगा यही भी आपका उत्तर होगा भी वाला चालिस, चालिस में क्या है, भारती रुपए की पूर्ड परिवर्दनियता के परश्ण का परिच्छन निमलिकित में से किस समीति के द्वारा किया गया है, तो सत्यू तारा पोर समीति बिकल्प नमबर C हो जाएगा आपका तारा पोर समीति के द्वारा किया गया है, चालिस क आपका उत्तर सी हो जाएगा आगे चले हम लोग देखते हैं एक तालिस में तो एक तालिस में क्या है निमलिखित में से किसी एक को समावेसी विकास की प्रकिरिया के अंतरगत सम्मिलित नहीं किया जाता है तो किस एक को समावेसी विकास के अंतरगत, समावेसी विकास का मतलब साथियों तरह का जो सबका साथ सबका विकास वाला मामला है, यह समावेसी विकास का एक समलो जो एक उसका नारा है, तो समावेसी विकास की प्रक्रिया में कौन सा सम्मिलित नहीं किया जाता है, उसको बत सही है आर्थिक संसाधनों का केंदरी करण साथियों गलत भी केंदरी करण होना चाहिए था भी केंदरी करण आर्थिक संसाधनों का केंदरी करण हो जाएगा समावेसी विकास कैसे होगा कोई खा के मरेगा कोई खाने के लिए मरेगा सब कोई संसाधन का केंदरी करण कर लेग तो संसाधन अनलोग तो कैसे पहुंचेगा तो इसका मतलब यही गलत है समावेशी दिकास में यही बाधा पहुंचाएगा और बाकी सब सही हैं समावेशी दिकास के लिए आगे चले हम लोग देखते हैं 42 विशेश आहरण अधिकार जिसे हम लोग साथियों एक टोकरी बोलते हैं तो HDR टोकरी तो विशेश आहरण अधिकार HDR जिसे बोला जाता है का संबंद किससे है तो साथियों आप लोग जानते हैं आईमेफ से हैं आईमेफ इसको कंट्रोल करता है यह विशेश आहरण अधिका कि इसमें मुद्राय सामिल है जो अमेरिका की सातियों डालर है अमेरिका की है चीन की है और सातियों यूरो है इसमें एक यूरो डालर है और जापान का है एक और इसमें सातियों ब्रिटिस पाउंड ब्रिटिस पाउंड का स्टर्लिंग होता है और जापान का तो येन होता है और इसका तो euro होता है और यह चाइना का तो revenue b भी होता है तो यह मने बता दिया तो यही उसका अइक तरक आई मैस को ना मेश तारल करता एस को इस को चानप स्राफ ना के लिचल करता है तो सें प्रिक्स देशों का मतलब यह जो है यह ब्राजिल हो गया रूस हो गया इंडिया हो गया चाइना हो गया साउथ अप्रिका हो गया तो यहां कसे संबंदीत है यह वाला इसे संबंदीत नहीं है चोह आलिस में देखते हैं लिया हमनों 24 में क्या कह रहे हैं असलिए और संद्शना निवेश बैंक की संदर में कत्रों में से कौन सा सही है पढ़कर हमें सही उतर दीजिए तो पहला पढ़ेंगे आप लो पहुत ही अच्छा सवाल है चाइन्या भारत और चाइन्या द्वारा एसिया और सनशना निवेश बैंग की स्थापना 25 दिसंबर 2014 को की गई थी तो साथियों ये सवाल जो है आपका गलत है 25 दिसंबर 2015 को किया गया था तो 2015 को किया गया था साथियों तो ये मतलब भारत इसके संथापक सदस में तो है और इसका जो है मुक्षालत चाइना में है तो ये बात सही है तो ये आली आपका 14 जगा 15 होना चाहिए था तो ये आपका गलत हो गया पहला वाला दूसरा वाला जब पढ़ है वोटिंग शेयर ग्रूप में 26 परसेंट है और भारत का लगवग इसमें साथियों साथ साड़े साथ परसेंट है तो यह दूसरा सही है तो आपका उट्टर जो 44 का होना चाहिए वो सी होना चाहिए कि पैटालिस देखते हैं ब्रिक्स देशों के न्यू डेवलप्मेंट बैंक का मुख्याले कहां है ब्रिक्स देश वही मैंने अभी जो बताया था सात्यों ब्राजिल रूस इंडिया चाइना और साउथ अफरीका तो ब्रिक्स देशों के में जो है यह यह न्यू डेवलप्मेंट बैंक का मुख्याले कहां है तो इसका मुख्याले जो सात्यों बनाया गया है वह यह तो इसमें से होना चाहिए यह बिजिन तो नहीं होगा यह चीन में ही है सात्यों ही है संगहाई बिकल्प नंबर डी हो जाएगा यह संगहाई में है विकल्प नंबर आपका B हो जाएगा यहीं है यहाँ पर मुख्याली इसका Headquarter जो है Brix देशो New Development Bank का N.D.B New Development Bank का मुख्याले Headquarter चीन के संगाई में है तो साथियों आप में लोग देखते हैं question number 46 इसमें आप से क्या पूछा जा रहा है कह रहे हैं कि BISHU के सबसे संपन्न देशों का जो समूव है सात्यूं, G7 G7 आप लोग G7 के बारे में पढ़े होंगे सात्यूं, यह G7 क्या है बिस्व के जो साथ सबसे बड़ी अर्थवीज्ट्थाएं हैं, उनका एक समूव है तो वही कहा रहा है इनमे कौन सा सामिल नहीं है यह G7 में सामिल नहीं है तो इससे पहले आपको यह जानना पड़ेगा कि G7 में कौन सा सामिल है तो आपको मैं थोड़ा सा जल्दी से बता दो फ्रांस, जापान, जर्मनी, इटली, और ब्रिटेन, अमेरिका, कितना हो गया, चार, दो, छे हो गया, एक और यह साथ ही हो, कनाडा, कनाडा है, तो यहाँ पर साथ दे सही है, तो आपनों देखा कि यहाँ पर दच्छिड कूरिया नहीं है, तो पिकल्ब नंबर भी आपका हो जाएगा, यही सामिल नहीं है, जी सेवन में, आगे देखें, आगे हम लोग देखें, यह भारत में जी सेवन नहीं है, इसको भी याद रखिएगा, कन्फ्यूज कभी नहीं होईएगा, आगे देखें हम लोग 47 में, निमलिखित में से किसके संदर्व में, एमबर बॉक्स सबसिड़ी, Ember Box, Blue Box और Green Box सबसिड़ी हैं साथियों यह 200 व्यापार संगठन है उसमें यह टर्म आपको देखने को मिलते हैं 200 व्यापार संगठन में विकल्प नंबर A आपको जो फिरी में रासन मिलता है तो व्यापार संगठन आरोप लगाता है कि भारत जो है यह Ember Box सबसिड़ी का उलंगन करता है तो यानि एक लिमिट से ज़्यादा जो है यह सबसिड़ी देता है रासन के नाम पर बाढ़ता है तो यह विकल्प नंबर A आपका यह Green Box यह WTO से संब्दी थै है WTO आप लोग जानते है पूछा जाता है प्रशन बहुत खेमस प्रशन होता है यह कि WTO जो बनाया गया था साथियों यह 1905 में बनाया गया था आगे देखें हम लोग 47 हो गया हमारा 48 देखते हैं क्या है हमारा 48 तो 48 वे में क्या है 20 व्यापार संगठन फिर WTO से आगया साथियों सवाल WTO से तो WTO के संदर में दो कथन है इन दोनों कथनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है तो क्या कह रहे हैं पहला वाला उर्गवे दवर की वारता के बाद मार केस लिख दिया है यह कहीं कहीं मार केस ऐसे देखने को मिलेगा तो मार केस या मार केस संधी के तहट एक जनवरी 1995 को विस्त व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी तो साथियों यहां पर यह बात सही है हाँ एक जनवरी बने आपको बताया भी था 1995 को किया गया था WTO की स्थापना उर्गवे दवर की वारता के दवरान वारता के बाद तो यह वाला सही है और कर आया कि भारत WTO का संस्थापक सदस है इसका मतलब संस्थापक सदस का मतलब दोस्तों कि जब इसकी स्थापना हुई थी तभी से भारत इसका सदस है तो यस तभी से भारत है तो दोनों कथने सही है यहां पर तो विकल्ब नंबर आपका D हो जाएगा एक और दोनों सही ह यह D वाला आगे देखे हम लोग अब 49 में तो 49 में आपसे क्या पूछ रहे हैं भारत में राष्ट्री आय की गढ़ना के लिए नेश्टनल इंकम की गढ़ना के लिए भारत में किस संगठन द्वारा किया जाता है कौन सा संगठन भारत की राष्ट्री आय का काल्कूलेशन कर करता है गड़ना करता है तो उन्चास में आपका जो उत्तर होना चाहिए साती हूं आप लोग जानते हैं केंदरी सांखी की संगठा तो इसोगों सी एस ओ द्वारा सी एसो यानि यह सेंट्रेल इस्टेटिकल और्गनाईएशन विकल्प नंबर भी आपका यही हो जाएगा उन्चास का भी हो जाएगा आगे देखें हम लोग पचास में तो पचास में सात्यों क्या है हमसे सवाल पूछ रहे हैं भारत में हरित क्रांती बहुत ही पढ़िया सवाल भारत में हरित क्रांती के संदर में आपको जो है बताना है कि कौन सा सही नहीं है तो हरित क्रांती जानते हैं सात्यों यह पचास तेसे गिया था गेहूं और चावल के लिए इसमें दो ही फसल मुक्तरोप से थी तो गेहूं और चावल को रूप में भारत को मतलब आत निरभर बनाना था जो अम लोग पहले ला देखे कानने के लिए उसमें अतनिरभर बनाना था तो सौमी नाथन जो है यही मैंने बताया तो इसका मतलब यह सही है हमें अभी उत्तर नहीं मिला क्योंकि उत्तर अभी गलत जो होगा उसे कर बताना होगा तो इससे सबसे ज्यादा लाब पश्चमी भारत के राज्यों को हुआ यह साथियों जैसे पंजाब हरी आड़ा और पूर्वी राजस्थान यह सब जो छेत्र थे पश्चमी उन्हीं को ज्यादा लाब मिला जहां पर सिचाई की सुवधा बेहतरे इन थे वहां पर नदिया नहरे थी तो यही इसका मतलब यही सही हो गया अभी भी हमें गलत नहीं मिला गलत क्या है यह कारकरम मुख्रोब से गेहू चावल और मोटे अनाजों के उत्वादन पर लच्छीं था तो साथीों यहां पर फड़ा सा गल्ती कर दिया उसी के लिए यह कथन आपका गलत हो गया जब यह गलत हो गया जो यहीं उत्तर हो हुगा है यही उत्तर हो क्योंकि हमसे गलत पूछा है तो साथियों या मुख खुरूप से गेहूं और शावल के लिए था, मोते अनाश के लिए नहीं ठाइए, इसलिए गलत हो गया, तो C आपका उत्तर होगा, और ये D वाला भी सही है अपने अस्थान पर, कि खाध्यान आया तक से पहली बार भारत, जो है, खाध्यान में आप निर्भाय यानि 100 लंबी बनने का सच्छम हुआ, तो हम लोग question number 51 देखते हैं, इसमें क्या करा है, कि reverse repo rate बढ़ने से, जो प्रभाव होते हैं, उसके संदर में कुछ कथन्दी आ है, यादि reverse repo rate को बढ़ाया जायदा, क्या प्रभाव पढ़ेंगे, तो बताना है हमें सही उ बैंग हो गया यह और यह RBI हो गया, तो बैंग अपना जब पर पैसा ज्यादा होगा, तो बैंग जब reverse repo rate बढ़ाएगा, तो बाइंग के सोचेंगे हमें ज्यादा प्याज मिलेगा सारा पैसा अपना बाइंग के पास रख देंगे तो इनके पास पैसा बचेगा नहीं जनता को लोन बाटने के लिए तो क्या होगा कि आर्थिक सुधार में बाधा उत्पन हो जाएगी यानि जब लोन नहीं यानि जनता है गिए नई साते मुद्रा अंय चर्फित घड जाती है क्योंकि जब बैंग किसी mo love नहीं दिया लोन यहीं दे पाया पैसा कोई पाया ही नहीं, कोई खर्ची नहीं करेगा, मार्केट में समान बिका ही नहीं, तो सारा समान जो लोग गर्ज में आकर जो थोड़ा सस्ता बेजने का प्रयास करेंगे, तो यही होता है, तो एक दो आपका सही होगा, बिकल्प नंबर ए हो जाएगा, आगे देखे हम लोग एक बावन में तो बावन में क्या है निमनलिखित में से कौन सी भारत में भारत के समझ आर्थिक चुनोतियों में सामिल हैं तो भारत के सामने साथियों जो भारत के सामने जो है आर्थिक चुनोतियों जो सामिल है वो कौन कौन सी है भारत के सामने आर्थिक चुनोतियो वो दो रुपिय का हो गया, इसका मतलब मुद्राइस्थिती हो गया, वस्तुमोर से वाओं के दाम बढ़ गया, तो उच्छ मुद्राइस्थिती भी है, उच्छ आई बृध्धी है, तो साथियों ये तो नहीं होना चाहिए, उच्छ आई बृध्धी कहां है, तो बेरोजग बावन का उत्तर सी होगा तो पिरपन में हम लोग अगर देखते हैं पिरपन क्या है ये मैचिंग वाला सवाल है बहुत अच्छा तो साथियों बहुत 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 सवाल है ये एक तरफ आपको कुछ मोंटर कमपणी ओ के नाम दिए गए गए है और दूसरा प्रांस की है इसको मैं आपको बता देना क्वे यह फ्रांस की कमपणी है और बारे में। की है और जानते इसको साथ जानते हैं जो ओडी है ओडी हो गया मरसडीज हो गया और ब्रीमड़क्री हो गया है सब जर्मनी की है तो इसते साथ चलायेगा हुंडैम ओटर कंपनी Sud 민ति हें दच्छ़कोरिया की है दच्छर कोरिया को हुंड़ाई मोटर है किया जो किया मोटर है जो है आप लोग देखते होंगे न ये किया ये भी जो है दच्छर कोरिया की है और निशान साथियों जापान की है जापान की और होई साथियों कावा साथी हो गया हुंडा हो गया या महा हो गया ये सब जो है आपान के हैं तो इसका मतलब सब सीधे-सीधे मिले हुए हैं आपका उत्तर सी हो जाएगा आगे देखें हम लोग तो इरफन 54 में क्या देखते हैं तो 54 वाले में क्या है उत्तर प्रदेश के संदर्व में कथनों पर विचार कीजिए तो विचार करके हमें सही उत्तर को देना है तो सही उत्तर देखें हम लोग कैसे देंगे हम लोग पर्यावरण समरच्छन के उद्देश से उत्तर परदेश में शहरी वन लगाने की योजना उननीस सो तिरानबे में सुरू हुई तो साथ यह उननीस सो तिरानबे में ही सुरू हुई थी मतलब पर्यावरण को बचाने की उद्देश से सहर में जो सहरों में वन लगाने की जो हुई ती जिसे सड़क की किनारिया कहीं जी खाली जमिन पड़ी है वहां तो दूसरा पहला सही है दूसरा क्या उत्तर परदे सरकार अप्रेल 2005 में पर्या औरन सूचना प्रडाली केंदर का गठन किया जी 2005 में यही तो कुल अभी लिखी तो एन चेंहें च्छेत्र का परतिसत कितना है तो भारत चिति रिपोर्ट का अंचा सातियो उत्तरपरदेस के बारे बिंप अधूजन के बारे बहारत की जो जो वन स्तिति रिपोर्ट आई थी 2021 में इसी का आधार पर बात कर रहा है कि अपने यूपी में उत्तर प्रदेश में कुल वन छेत्र कितना प्रदेश यानि उत्तर प्रदेश यह है इसका कितना छेत्र फल पर यह वन छेत्र हैं तो साथियों उत्तर प्रदेश के कुल साथ दसमलों दो दो प्रतीशत पर भूभाग है कि वह यानि वन है यानि इतना प्रतीशत पूरा है कि वल साथ दसमलों दो दो प्रतीशत कि वल वन शेत्र है यह उत्तर प्रदेश में तो विकल भी हो जाएगा आपका अब यहां देखे साथियों इंडियन इस्टेट औरेश्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश में निउन्तम वनावरण वाला जीला कौन है तो यानि सबसे कहां जिसे यह कौन सा जीला है जहां सबसे कम वनावरण है यानि वहां की घूमी वनों से सबसे कम ढ़की उत्तर प्रदेश के तराई छित निमलिखित में से कौन सा अवसधी पौधा पाया जाता है तो कौन सा अवसधी पौधा पाया जाता है उत्तर प्रदेश के तराई छित्रों में से यह बताना है हमें तो रेवोल्फिया सर्पेंटीना क्योंकि साथ यह तराई छित इसकी ब पाए जाते हैं यह तराई शेत्र में उत्तर प्रदेश के नेपाल के बार्डर हो गए रहे जो जिले हैं तो रेवोल्फिया, सर्पेंटीना, हेक्साइंड्रम, पोडोफाइलियम यानि उपर युग सभी विकल्प नंबर डी हो जाएगा उपर युग सभी 57 का दी तो 58 वाले O ranges ko आप लोग जानते है इसके पारिश्चित की आतंकवादी कहा जाता है इसे और यह तो आप लोग जानते हैं क्योंकि यह बहुत ज्यादा पानी लेता है जहां रहता है कौहां पानिक लिवल बहुत नीचे कर देता ली geld क condemn दूसरा उत्तर तो कैसे हम मिलाएंगे देखते हैं आप लोग जानते हैं यह कागज का प्रमुकेंद्र कहा है सहारनपूर में यादर का ऐसे ट्रिक से भी कर सकते हैं कि कागज को अराम से सहला कर खोलते हैं नहीं तो फट जाएगा तो कागज सहारनपूर तो ऐसे थोड़ा कर लेंगे और हम कहते हैं बारते हैं माचिस को तो ये बरेली हो जाएगा ये आपका बरेली हो गया लकड़ी के खिलोने साथ ही हो ये जो है लकड़ी के खिलोने ये सोन भद्र में और जो खेल का समान है मेरट में इस हिसाब से आपका उत्तर कौन होना चाहिए ये वाला तो चार पर आ गया तो पहले ही हमें मिल गया, यह वाला चार पर यानि उत्तर आपका C हो जाएगा, 59 का C हो गया, बहुत अच्छा, आगे अगर हम लोग देखें, 60 में क्या है, तो 60 वाले में, उत्तर प्रदेश 1 जो बिहार के संदर में, एक तरफ आपको पंची बिहार दिया है, दूसरी तरफ को जिला दिया है, किस जिला में कौन सा पंची बिहारन है, और जो सुमेलित नहीं है, यानि जो गलत है, उसी को बताना है, तो कौन सा गलत है, चलो मिलाते हैं, समझ को पंची बिहारन करा है, बलिया में है, नहीं सातियों, या राय बरेली में है, यह कहां करा है, राय बरेल अपनी जगब पे सए है सब मिलान सए है कि वहल यही गड़गड था तो इसी को उमें बताना था बखीरा पंंशियो बिहारण संतर कभीर नगर तो नाम से ही पता लगा है कभीर कभीरा बखीर तो इसी तरह से कुल इसका रिदम लग रहा है यह पारवाती जो है गोंडा गौरा से कोंडा पतना वंज्यू अभ्यारन इसमें पतना एटा तो लग्राय बिहार में लेकिन उत्तिर प्रदेश में है तो ये सब सई एन पर ये वाला गडवर्ण तो 61 में कतरनिया घाट वन्जू अभ्यारण उत्तरप्रदेश के किस जिले में है तो ये हमें बताना है साथियोँ तो यह यहां पर अब यह कहा है लख मी यह लखीन पूर खिरी में तो नहीं है वाराणसी में तो नहीं है यह बहराईष में होना चाहिए तो विकल्ब नंबर सी हो जाएगा आपका बहराईष में तो कोई चीज आपको clear न रहे तो जो जिसको एकदम confirm लगे ये नहीं हो सकता Elimination कर दिया करिए आप लोग उससे भी उत्तर निकलने की संभावना अधिक रहती है अमनगर टाइगर रिजर उत्तर प्रदेश के किस जिले में तो अमनगर टाइगर रिजर साथियों उत्तर प्रदेश के किस जिले में है तो बिजनौर में यहाँ पर दिया है साथियों उत्तर परदेस बिजनवर में जहां से गंगा नधी प्रवेस करती है उत्तर परदेस में उस जिले में तो आगे देखें हम लोग 63 में क्या है उत्तर प्रदेश 1 नीती 1998 कनुसार किसी भवगोलिक छित में कितना प्रतीसत होना आवस्यक है तो साथियों उत्तरप्रदेश की जो 1-0-1 नीटी आई थी 1998 वाली तो उसमें कहा गया था कि अभी तो उत्तरप्रदेश की जो है किवल 7 दसमलो 2-2 प्रतीसत जो है ये 1-6 है तो उसमें ये कहा गया था कि जो है लगभग 33 प्रतीसत होना चाहिए तो इसका मतलब C, यहाँ पर C की बात कर रहा है एक तिहाई मतलब एक तरह से याद रखिएगा 64 में तो 64 में आपसे क्या पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश का सोनभधर जिला निमलिखित में से किस राज की सीमा को असपर्स नहीं करता है तो सोनभधर जिला निमलिखित में से किस राज की सीमा को असपर्स नहीं करता है तो सोनभधर आप लोग जानते हैं साथियों ऐसे उत्तर प्रदेश का माईप देखेंगे तो वो जो है चार राज्जों की सीमा को साजा करता है एक आपको मैं यहां बता दूँ ऐसे उत्तर प्रदेश नीशे आप देखें उत्तर प्रदेश का सबसे दच्छडी जिला है ये तो एक तो बिहार से सामा सीमा साजा करता है दूसरा जहारखंड से सीमा साजा करता है पीसरा च्छत-पिस गड़ से सीमा साजा करता है और पूछ रहे हैं उत्तर प्रदेश के संदर में कौन सा कथन सत्य है तो जो सत्य है उसे पढ़कर सत्य उत्तर हमें देना है यहां सही उत्तर की बात कर रहा है तो छेत्रफल के दृष्ट इसे या भारत का तीसरा अस्थान रखता है तो सात्यों गलत बात है उत्तर प्रदेश के जंदर्म पूछा तो जंसंख्या के दिश्टी से ऊपर साथियों ये जंसंख्या के अगर बात किया जाए तो उत्तर प्रदेश जो है पूरे 28 जिलों में पूरे 28 राजियों में सबसे टॉप पर है तो ये सबसे टॉप पर है और लेकिन अगर ये छेत्र की बात पी जाए सातियों ये उत्तरपरदेश का छेत्रफल तो उत्तरफल मामलें उत्तरपरदेश चौथे अस्तान पर है तो आप लोग के दिमाग में आओगा सर्फ पहला तीसरा जो ये सातियों महराष्ट का है और ये चौथा अपना यूपी का है तो ये बाते सही है आपकी इसकी पहली 9 नौबर 2000 को इसका वर्तमान भावगोलिक अस्तित में आया क्योंकि यही पहाड़ी 13 पहाड़ी जीलों को काट कर उत्तरपरदेश के 10 परवरती जीलों को क कि असरी अपना इसियुक्त में हमारे तो 9 नवंबर यहाँ दे ज्या चाय दिये 2000 को इसका वर्तमान भावगोलिक अस्तित में आया था तो یہ तो सही 걱정 कि यह घलत होग पहला वाला क्योंकि हाँ तीसरा दे दिया न सफूरी यह मैं संपू जो गय यह घलत हो गया जरा गलत हो केवल दूसरा साहिए बीवागा आगे देखें तो पैंस छाँछट में दिये गए मतलब आपको एक तरफ राज दिये गए हैं और दूसरी तरफ उत्तरपरदेश के जिले दिये गए हैं तो उत्तरपरदेश के जिलों के संदर में कौन सा युग मसाही सुमेलिक नहीं है तो हिमाचल परदेश से कौन से मतलब जो गलत है उसी को बताना है हमें तो हिमाचल परदेश से साथियों ये सहारनपूर जो है सीमा साज्या करता है सहारनपूर जो है हिमाचल परदेश से भी करता है और जो है और सभी करता है लेकिन हिमाचल परदेश से भी करता ह सातियों आगरा और मथूरा करता है राजस्थान से बिहार से चन्नवली और यह अलिगड उत्राखंड से सातियों यह जो है अलिगड है यह अलिगड उत्राखंड से नहीं करता है यही आपका विकल्प जो है डी यही गलत है यही आपका उत्तर होगा और बाकी सब अपनी है इसे याद रखिएगा सबसे नौर्थ वाला सहारनपूर होता है और सबसे साउथ वाला यह सोनभद कि आगे देखें हम लोग कि संसेट में देखें क्या है उत्तर प्रदेश के जलवायू के संदर में इन मिल्की कत्रों में से कौन सा असत्य है कौन सा गलत है उत्तर प्रदेश के जलवायू के संदर में साथियों तो आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश की जलवायू के संदर में सीत रितू में उत्तर प्रदेश में प्रदेश का तापमान उत्तर से दच्छिड की और बढ़ता है यस ये बात तो सही है लेकिन गलत हम से पूछा है तो प्रदेश के पश्चमी मैदानों यों परवती भागों का आउसत न्यूज़न तापमान 10 डिग्री सेल्सियस होता है यस यह भी बात सही है करकरेखा से अधिक निकरता के कारण बुंदेल खंड सरवादी का उसत तापमान पाया जाता है तो साथियों यह भी बात सही है करकरेखा से नजदीखी होगा इसलिए तो यहाँ पर यह तीनों जब सही है जिसका मतलब एक डी बाला गड़बड होगा डी आपका उत्तर हो जाएगा करा बरेले जिले में सबसे अधिक गर्मी पड़ती है तो साथियों यह नहीं बरेले जिले में सबसे अधिक गर्मी नहीं पड़ती है यह जो है जिले में सबसे कम गर्मी पड़ती है सही बात है सबसे अधिक नहीं सबसे कम गर्मी पड़ती है बरेले में यही गलत होगा आपका परदेश की जलवायू के बारे तो कोपेन के अनुसार उत्तर परदेश सी डब्लू जी जलवायू मिलता है सात्यूं कोपेन आप लोग मालूम है मुख्रोप से भारत की जो जलवायू है ए बी सी डी में बाटा था और फिर इसमाल लेटर का प्रयोग करके इन सब को उप मिलता है थारनवेट के अनुसार उत्तर परदेश में जो है सी बी डब्लू मिलता है यह भी है थारनवेट ने जो यह बोला था तो दोनों बाते सही है तो सही उत्तर में आपका सी हो जाएगा उनसठ में तो उनसठ में आपसे क्या पूशा जा रहा है उत्तर परदेश में पाई जाने वाली मिर्दा और उसके अस्थानी नाम के संदर में बताईए तो मिर्दा हो गई एक अस्थानी नाम हो गई तो जो सही नहीं है उसे बताईए तो साथियों सही कौन सा नहीं है उस अस्थानी भासा मे रह बोला जाता है बलोई मिट्टी को भूड बोला जाता है काली मिट्टी को करेल बोला जाता है या रेगुर भी बोल दिया जाता है यहां बुंदेल खंड की जो मिट्टिया है उसे साथियों माड मिट्टी बोली जाती है या पडवा मिट्टी बोली जा तो विकल्ब नंबर यहां D गलत है आपका उत्तर D हो जाएगा 69 का तो आगे चलें काली मिट्टी को कई सारे नामों से जानता है साथ करेल भी जाना जाता है कपासी मिट्टी भी जाना जाता है और तमाम और तरह के जो है जानी जाती है तो सत्तर में हम लोग देखें तो सत्तर में क्या है निमलिखित में से किस नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश से है सिंपल सा प्रश्न यह मुना का तो नहीं है यह आती है उत्तर प्रदेश के क्या उस भारत में भी नहीं है इसका उस पार से आती है हिमाले से घागरा भी नहीं है राप्ती भी नहीं है गोंती है दिकल्फ नंबर भी उत्तर पडेश के पीली भी से निकलती है जील से आगे देखें एक अथतर में उत्तरपदेश के प्रमुख बांध और संबंदीत नदी के संदर में कुछ कथन दिये गया है तो बांध का नाम दिया गया है यहां नदी दिया गया है तो कौन सा सही नहीं है उसे पकड़िए जो बांध और नदी का मैचिंग नहीं कर रहा है उसे पकड़ना है तो ओबरा साथियों जो दे दिया है यहां पर ओबरा यह कह रहा है घागरा नदी पर बनाज साथियों गलत ओबरा रिहंद नदी बना है रिहंद नदी आप लोग देखेंगे सुनभद्र में बहती है तो यह रिहंद रिहंद नदी बहता है इसे याद रखिएगा तो यह हो पूर करदिया नदी अहरोरा बेलन नदी पर आगे अमलोग देखें ए 72 में तो 72 में हमसे क्या पूछ रहे हैं भारत में सकल घरेल उत्वाद यानि GDP की गड़ना के आधार वर्स किया है जो GDP की गड़ना की जाती है आधार वर्स का मतलब एक नार्मल वर्स ले लिया जाता है ज इसमें बहुत उतार चड़ाव नहीं हुआ हो तो उसी काधार पर गड़ना किया जाता है तो कौन सा है साथियों यह 1112 है विकल्प नंबर सी काफी सारी चीजों में 1112 का लिया जाता है तो 73 हम लोग अगर देखें तो 73 में क्या है तो 73 में साथियों जो पूछी जा रही है बात हमसे GI टेग से समने त्यानि भावगोलिक संकेतक के संदर में दो कथन है दोनों को पढ़कर हमें सही उतर देना है तो यह सुनिश्चित करता है कि केवल अधिक्रित उपयोग करता हो या भावगोलिक छेत में रहने वाले लोगों को ही लोग प्रियोग करने की अनुमत है तो साथियों यह बात सही है जी आई टेग इसलिए दिया जाता है कि वहां के लोकल्टी को दर्साने के लिए यह बावदिक संपता अधिकार यानि ट्रिप्स के व्यापार संबंदित पहलों पर डबलू टीयों के समझे होते द्वारा शासित और निर्देशित है तो कौ है साथियों जिसका नाम है Asian drama and inquiry in the poverty of nations इस नाम की जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है तो इसके लेखक साथियों यहाँ पर दे दिया है गुर्णार मेडल, रेगनल नर्ग्स, रोश्टोग और कार्ल मार्स दे दिया है तो साथियों यहाँ जो होना चाहिए यह आपका यह बिद्वान है गुर्णार मेडल तो इन्होंने ही इस पुस्तक को लिखा था विकल्प नंबर आपका ए हो जाएगा पचाहतर में हम लोग देखते हैं पचाहतर में क्या है कथनों को विचार निमलेखित कथनों पर विचार कीजिए विचार करके सही उत्तर देना है तो जन जनरल एंटी अवाइडेंस रूल जो होता है यह हैवन देश्यों से आने वाले जो निवेस होते हैं वो चोरी टैक्स की चोरी ने कर सकें उसको रोकने के लिए है यह बात सही है और धन-सोधन निवारण अधिनियम 2002 में लागू किया गया था साथियों नहीं यह बात गलक ह जिस regular के सब्ड़ल अधियर कम ले जिसे हम लोग पीमले पीमória जो है आनु यह कानुं कहते हैं इसी आधि कीया है साथियों धन-सोधन के मामले में किया जाता है जो 2000 में इसे बनाया गया था और 2005 में इसे लागू किया गया था यह गलत हो गया तो साथियों कैस क्या होता है पीमले जो भी केजरीवाल और तमाम जो है मुखमंतियों को जेल में भर दिया गया था केटी सिवियाई के द्वारा यह ऐसा केस है जैसे किसी को पर लग गया कि हाँ इन्होंने काले धन को अवय तरीके से सफेद किया है तो उसको मतलब जेल में बंद करके तब जांच किया जाता है यानि अलिमिटेट समय के लिए उससे जो है जेल में रखा जा सकता है और रखकर जांच किया जाएगा, जब मामला पाया जाएगा, खाँ ये अपराधी है, इन्होंने गलत किया है, अपराध किया है, तब उन्हें फिर से सजा होगी, अगर ये पता लए खाँ इन्होंने नहीं किया है, छोड़ देगी, नार्मल कानून में क्या होता है, पहले आ जाधा देख लिए हमारा इकोनामिस का यह जो टेस्स सीरीज है डेर सो प्रशनों की टेस्स सीरीज है इसमें हम लोग 75 देख लिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपने फर्स्ट पार्ट के वीडियो में इसके बाद हम लोग जस्ट सेकेंड पार्ट इसका अपलोड करेंगे जो question number 76 से लेकर 150 देख होगा तो साथियों काफी चीजों को हम लोग अच्छे देखते हैं थोड़ा समय लगेगा क्यों उत्तर बरताने से कोई फायदा नहीं ऐसा पता है जिससे आपको भी समझ में आए और आप भी जिसको बता सकें समझ सकें आप एक्जाम दें तो आपक नहीं होगा इसलिए चीजों को आजस्था आजस्था करके बेहतरीन से बेहतरीन आपको चीजे देने का प्रयास करते हैं तो साथियों चलते हैं अम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए नमस्कार जैए